सम्विधान के अनुसार भारत में रहने वाले प्रतेक नागरिकों को समान अधिकार दिया गया है सम्विधान में ये बात असपस कहा गया है कि समान काम का समान बेतन होगा लेकिन उसके बावजू कितना पैसा मिलता आपको एक से चालीज यहां पर आदमी भी काम करते हैं उनको कितना पैसा मिलता है कितना पैसा मिलता आपको कभी कभी सफाई नाने वाले की और ना पड़ जाता है कितना पैसा मिलता आपको कितना पैसा मिलता आपको पुरुष भी काम करते हैं यहां पर परवा में कितना उनको मिलता है कितने घंटा काम करते हैं यही नौ से पांच कितनी मज़्दूरी मिलती आपको यहां फूल पौधे लगते हैं और गुड़ाई भी होती है गन्ला भी रंगते हैं जंगल भी करना पड़ता है जानू भी लगाते हैं इते की रंगाई होती है कुड़ा भी फेंकना पड़ता है भी मलबा भी फेंकना पड़ता है कुल कितने घंटे काम हो जाता होगा आपका अरे आठ घंटे तो हो जाता होगा कितना पैसा मिलता है आपको एक सो चालीस उपर पूर उस लोगो कितना मिलता है एक सो दो सो तीस उपर क्या क्या काम करना होता आपको अरे मसीन चलाना है पेड़ पौधे गोड़ाई करना है सफ माली के अर्म गोडाई है, फुरा उखाना है, जैसे है, जंगल छिलते हैं, त्यारी करते हैं, गेडिंग करते हैं, और फुरा थेक ना पका, छिलते हैं, फारी लबाते हैं. इस कितना पैसा मिलता आपको? एक से चालिस. और आदमी भी यहां पे काम करते हैं? और आदमी करते हैं, तो दो से तीस पाते हैं. अभी हमारे हर्डी कल्चर का काम चलता है, माली का, पेल छटाई का है, गुलाई का है, निकाई का है, मतलब घास कर्टिंग है, फिक तपकाम है. कुल कितने मज़दूर अभी आपके अंडर में काम करना हैं? हमारे एंडर में हैं 30-35 लोग महिला पुरूस अगर हम कहें तो 20 महिला हैं और टोटल 18 पुरूस तो दोनों लोग काम कितने गंटे करते हैं यह मतलब वाट गंटे की जूटी रहती जिसमें से 6-7 गंटे काम तोनों लोग क्या क्या काम करना होता है बस यही माली का ही काम रहता मजदूरी क्या मिलता है देते हैं हम लोग मजदूरी वही 230-6,000 रुपए मंतली है और 4 शुक्ती मिलती संदे 230 किसको देते हैं हम लोग जेंस को महिलाओं को 140 कर दो दो